जय हिंद। यदि आप भूतपूर्व सैनिक एक सर्विसमैन है तो आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में फ्रेंड्स आपको OROP-3 से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूं, लेकिन उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ बेल का आइकन को दबा दीजिए फ्रेंड्स। तो आइए देखते हैं क्या है न्यूज़। यहाँ पर बहुत सारे हमारे एक सर्विसमैन बोल रहे थे, कमेंट कर रहे थे कि फ्रेंड उनका कोरिजेंडम, जी हाँ कोरिजेंडम अभी तक जारी नहीं किया गया है, तो उसके बारे में बताऊंगा। साथ ही साथ लाइफ सर्टिफिकेट के बारे में भी इस वीडियो में मैं चर्चा करने वाला हूं कि इस वीडियो में आपको लाइफ सर्टिफिकेट में क्या करना है। तो आपको यहाँ पर बता दें कि हमारे बहुत सारे एक सर्विसमैन का अभी तक जो है एरियर नहीं आया है। जी हाँ, एरियर नहीं आया है, कोरिजेंडम अभी तक जारी नहीं किया गया है, इससे काफ़ी ज़्यादा परेशान है। साथ ही साथ OROP-3 में जो फिटमेंट फैक्टर है वो किस फिटमेंट फैक्टर के हिसाब से उनका बढ़ना था, लेकिन यहाँ पर कम हो गया। तो आपको यहाँ पर साफ-साफ बता दूं कि जो आप जो है वो आपका कोरिजेंडम जो जारी अभी तक नहीं किया गया है, तो उसके बारे में आपको बता दूं कि जो कोरिजेंडम जारी अभी नहीं किया गया है तो उसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, वो जल्द ही ऑटोमेटिकली उसको अपलोड कर दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको बता दें कि अपना लाइफ सर्टिफिकेट अपना ड्यू डेट से पहले, जी हाँ लाइफ सर्टिफिकेट आपका जो भी है अपना ड्यू डेट से पहले पहले ज़रूर से ज़रूर जमा कर दे, ताकि आपका जो पेंशन है वो लगातार बना रहे, उसमें कोई भी दिक्कत या रुकावट ना हो पाए। साथ ही साथ आपको बता दें कि यदि आपका अभी तक एरियर अभी तक क्रेडिट नहीं किया गया है तो आपको क्या करना है, तो आपको सीपी ग्राम में, जी हाँ सीपी ग्राम में आपको इस पर कंप्लेन करना है। साथ ही साथ स्पर्श का जो हेल्पलाइन नंबर होता है उस पर जाकर के आपको बातें करनी है। वहाँ पर स्पर्श से आपको पूरा डायरेक्शन दिया जाएगा, पूरा आपको सॉल्यूशन बताया जाएगा कि आपका एरियर अभी तक क्यों नहीं आया है और इसमें क्या दिक्कत है और आपको कौन सा डॉक्यूमेंट वहाँ पर जमा करना है जिसके कारण यहाँ पर यह दिक्कत हो रहा है। तो फ्रेंड्स फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। यदि कोई और इन्फॉर्मेशन निकल करके आती है OROP-3 से रिलेटेड तो सबसे पहले आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स, जय हिंद।